कि अग्राफ नून एब्रिवान वेल्कम बैक टोड़ा 247 आई एस दोस्तों मैं हूं अंके चौधरी और बारा बच गया है पॉलिटी क्लास का समय हो गया जो जो मेरे साथ जुड़ गया है ग्राफ नून वंस अगैन एक बार मुझे जल्दी से कन्फर्म कर दीजेगा मेरी व Claudia के तौर पर मत देखना यहां पर आपके जो wereаюсь on Caroline कलारीटी पर भी हम काम कर रहे तो एक होल सम सेशन होने वाला है जहां पर आपके कान्फ़र्म कर दीजए ठीक है ठीक है तो चलिए बैटा सेशन में आगे बढ़ते हैं सेशन को आगे बढ़ाते हैं और तार्गेट आपने देख लिया होगा आज से टार्गेट रख लिया कि आने वाले प्रिलिम्स के एक्जाम में आपके 125 मार्क्स तक पहुंच जाए देखो अगर टार्गेट 125 का रखोगे 110 115 पर भी पहुंचोगे तो भी प्रिलिम्स क्रैक कर पाओगे ठीक है और नया साल आ रहा है यह एंड सेल है यह एंड पर सबसे बड़ी सेल लगती है आप एडमिशन ले सकते हैं 24 महीने की वैलेडिटी के साथ यूपी एससी का महापैक मिल रहा है लेकिन अगर आप मेरा कोड आप लोगों के लिए और सस्ता करवा दिया यह लगभग 18,000 रुपे के आसपास पढ़ जाएगा आपका महापैक वाई 365 लगाना वाई 365 लगाना है और एडमिशन इंशोर करना है ठीक है स्टेट के जितने भी महापैक है स्टेट PCS के जितने भी महापैक है बेटा वो भी आपको लगभग 2999 रुपीज के मिल रहे है वाई 365 लगा लोगे और सस्ते हो जाएंगे और आपको पता ही है ऑफलाइन टेस्सीरीज आ चुकी है अगर आपको इसमें अडमिशन लेना है तो आफलाइन टेस्सीरीज में वाई 365 एस लगेगा एस कोड़ 50 मॉक टेस्ट हैं आ को लाइक और शेयर कर देना ठीक है सेशन शुरू करने जा रहा हूं मैं पहले क्वेशन के साथ यह लोगई पहले क्वेशन अच्छा पहले क्वेशन से पहले यह मेंज आंसर राइटिंग बैंकित सर मेरा टेली ग्राम चैनल यहां पर क्लास की PDF क्लास का नोटिफिकेशन के साथ जुल्बी सकते हो लोगई पहला सवाल कर पहला क्या लॉक्त पहला सवाल आगे आपके सामने का qo good afternoon good afternoon बेटा मैं बढ़िया हूं आप बताओ आ आपके सामने आ गया लोगई पहला क्वेस्टन की सभी आंसर कर देंगे ठीक है पहला सवाल पहला क्वेश्चन सभी आंसर करेंगे सेशन को शेर कर देना लाइक कर देना जैसा मैंने कहा ठीक है आज जो क्वेश्चन है मैटा वो करेंट अफेर्ज ओरियंटेड बहुत है देखो हमेशा याद रखना अगर आपको हिंदी पसंद है अगर आप हिंदी साहित्ते के साथ जाना चाहते बिल्कुल हिंदी ओप्शनल ले लिजे कोई टेंशन मत लीजे सीधा एडमिशन लीजे हिंदी साहित्ते में देखो मैं आपको एक चीज समझाता हूँ जब भी जब भी कभी देश में चुनाव होते हैं मेरी बात को समझना जब अभी कभी कंट्री में देश में इलेक्शन होते हैं चुनाव होते हैं तो चुनावों से सम्मंदित सवाल आपके लिए इंपउटेंट हो जाते हैं महत्वपूर्ण हो जाते हैं आपने देखा अभी हमारे यह पांच राज्यों में लगभग चुनाव हुए और अब 2024 में चुनाव आने वाला अभी अभी चुनाव हुए हैं तो हमें पता है कि 2024 के प्रिलिम्ट में इलेक्शन पर विचार करें एस पर को निर्वाचन शेत्रो से चुनाव लड़ सकता है इफा केंडिडेट इलेक्टिड फ्रॉम टू कॉंस्टिट्वेंशी फेल टू रिजाइन फ्रॉम वन अब दशीट्स विदिन 14 डेज देन बोथ इस सीट स्वाल वेकंट देख यह पहली बात तो पहली बात तो इसका जवा है option number B इसका जवाब है option number B अगर आप लोगों का गलत हुआ है तो पहले तो खुद से सवाल करना गलत क्यूं हो गया और उसके बाद मैं आप आपको बताने वालों की गलती कहां होई है यह गलत नहीं होना चाहिए ता मेरे हिसाब से यह गलत नहीं होना चाहिए था यह सही बात है कि इंडिया में एक कैंडिडेट लोकसभा में मैक्सिमम-दो कॉंशिट्वेंसी से चुनाव लड़ सकता यह बिलकूल सही बात है यहाँ पर जो बात कही गई है वो सही है गलती कहा है गलती है यहाँ पर एस पर दा कॉंसिटिटीशन भारत के समविधान के अनु अधिनियम में रिप्रेजेंटेशन ओफ पीपल्स एक्ट 1951 जन्प्रतिनिधी अधिनियम 1951 में बात कहीं गई है बताई यह मैंने आपको यह बात यूपी एसी में से रिलेटेट मैंने आपको प्रिवेस एर क्वेशन जब कराये तब समझाया था कि पहले ऐसा हुआ करता था एक केंडिडेट और पीपल्स एक्ट में भी बात लिख दी गई है कैसे गलत हुआ गलती कहा है मैं बताता हूं यह होती है सिली मिस्टेक जो आप से आपका सिलेक्शन छीनेगी याद रखिएगा अभी भी अगर आप नहीं समझे इतने दिनों से समझा रहा हूं यह बात अभी भी अगर कि दूसरी अगर आप दोनों सीट से जीत कर आ जाते हैं मोदी जी का इक्जामपल भी दिया था मैंने अगर आप दोनों सीट से जीत कर आ जाते हैं तो आपको 14 दिन के अंदर यह बताना पड़ेगा कि आप कौन सी वाली सीट पर रहना चाहते है क्योंकि अगर आप 14 दिन के previous year question कराये थे तब समझायता गलत हो रहा है that means silly mistake है जबरदस्ती भागा दोड़ी में आप answer करना चाहते हैं आप statement को ध्यान से पहचानते भी नहीं दो घंटे मिलेंगे UPSC के exam hall में दो घंटे दो घंटे में पूरा paper solve करना है अगर यह हल रहेंगे आपके आप अपने हाथ से दस्यों question गलत करके आएंगे दस्यों लिख वाली जे मुझस से आज और बेटा एक्जाम के बाद मुझ लटकाने से कुछ काम नहीं चलता एक्जाम से पहले मेहनत करनी होते हैं चीजों को दिमाग में रखना होता है आप नहीं रख रहे हैं फिर correct answer is B next question पर आजे यह रोज समने के बावजूद अगर आप ये बात दिमाग में नहीं रख रहे हैं भाई आप नहीं सीरियस फिर भी आपको काम करते हैं, बताइए करते हैं, बताइए हमने देखा है कि इंडिया में इलेक्शन अलग-अलग तरीकों से कराए जाते हैं, अगर मैं इंडिया की बात करता हूँ, भारत की तो भारत में जो चुनाव होते हैं, वो अलग-अलग तरीकों से कराए जाते हैं, अलग-अलग प्रक्रियाओं से कराए जाते हैं, अगर मैं कॉन सब्सक्राब या विदान सब्सक्राइट को होता इसे कआ जाता है PKT उनाव Direct इलेक्षिन तो यह क्या है प्रत्यक्ष चुनाव है डाइरेक्ट इलेक्षिन है और उनThe संब्सक्राइब ने जो होता जिसमें देश की जन्ता स्वैंघ्ल टालिए है सब्सक्राइब कर एडिया में सब्सक्राइब कर दिया जाता है लोक सब्सक्राइब और फिरान सब्सक्राइब यहाश्ट्र पती को फीरश्च्रstes नम्हीं चुनाब फिर राश्ट्रपती का चुनाव प्रेशिडेंट का चुनाव या फिर राज्य सभा के चुनाव यह होते इंडारेक्ट यह हैं बैटा इंडारेक्ट अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष चुनाव वो होते हैं जिसमें देश की जनता वोट नहीं डालती इसमें वोट डालते हैं ह proportional representation आनुपातिक प्रतिनधित्व प्रनाली के आधार पर यहां पर कहा जा रहा है during the general election general election आम चुनाव कहा जाता लोक सभा के चुनावों को या विधान सभा के चुनावों को during the general election in India a candidate who secures the highest number of votes is in that constituencies declared elected बिल्कुल सही बात है भारत के आम चुनाव में किसी निर्वाचन शेत्र से सरवाधिक मत्प्राप्त करने वाले उमीदबार को निर्वाचित घोशित किया जाता बिल्कुल बात है जिस भी candidate को maximum vote मिलेंगी अधिक्तम वोट मिल जाएंगी उसको जीतावा डिकलेर के जाएगा क्यों क्यूंकि आम चुनाव में फर्स्ट पास्ट पोस्ट सरल बहुमत प्रणाली का प्रयोग किया जाता है सेकिंड स्टेटमेंट भी सही है और सेकिंड स्टेटमेंट जो है वो पहली वाली को explain भी कर रही है इस वज़े से हमारा answer हो जाएगा option नंबर a option नंबर a देखो मैं कई बार UPSC Candidates को बात समझाता हो बहुत चुनिंदा बच्चे होता है मुठी में handful का जाता है इतने से बच्चे होता है जो यह बात समझते हैं एक serious UPSC aspirant अपना selection कहां छोडता है वो छोडता है उस exam hall में बैठ कर easy वाले question जो से आते थे उन में silly mistakes जब करता है मुश्किल वाले तो वैसे भी नहीं होने थे लेकिन आसान वाले जो आते थे उनको गलत कर दिया तो आपने अपनी accuracy जो है उसको कम कर दिया accuracy कम करने का मतलब है selection से आप बाहर होगे silly mistakes मत कीज़े जो चीज़ आती है उसे ध्यान से attempt कीज़े कोशिश कीज़े कि जो चीज़ आती है वो तो पूरी सहीयों में लो भाई अगला सवाल next question consider the following statement with respect to cooperative societies cooperative societies की बात और यह बटा सहकारी समीतियों की ध्यान से करना थोड़ा दिमाग लगाओगे तो इस question का answer मिल जाएगा तुम्हें थोड़ा सा सोच समझ के करना जो बाते मैंने समझाई यह उन पर भरोसा रखना और फिर attempt करना झाल झाल कर देखो मैंने आपको एक बात हमेशा समझाई है और ये UPSC का एक पैटन भी रहा है अभी तक तो UPSC ये करती आई है 2024 में नहीं पता क्या पता UPSC अपने आपको बदल दे हमें अभी नहीं पता UPSC हो सकता अपने आपको बदल भी दे लेकिन अभी तक UPSC का एक ट्रेंड रहा है एक पैटन रहा है एक तो जब वो एक्स्ट्रीम बात करती है कोई एक्स्ट्रीम बात तो वो गलत ही होती है 99 परसेंट एक परसेंट वो सही भी हो जाती एक्स्ट्रीम बात बट 99 परतिशत 99 परसेंट उसकी जो एक्स्ट्रीम बात होती है वो गलत ही निकल कर आती है हमने देखा है इसके साथ साथ जब कभी only use किया जाता है क्या शब्द only only word जब use किया जाता है तो भी UPSC जो है वो statement को गलत ही consider कर रही है तभी वो ये शब्द only word जो है वो use करते है ये एक observation है UPSC के बारे में कि UPSC ऐसा कर रही है ठीक है यहां पर देख लेते हैं बात और यह बेटा कॉपरेटिव सोसाइटीज की बात और यह कॉपरेटिव सोसाइटीज की सहकारी समीतियां क्या कहा जा रहा है statement one only state legislatures can make laws related to cooperatives of any kind केवल राज्य विधान मंडल ही सहकारी समीतियों से संबंदित किसी भी प्रकार का कानून बना सकते हैं ठीक है सेविंथ शेडियूल अब दे इंडियन कॉंस्टिटिउशन प्रोवाइड्स फॉर स्टेट लेजिसलेचर टू लेजिसलेट और कॉपरेटिव सोसाइटी भारतिय सम्विधान की सात्वी अनूसूची राज्य व स्टेटमेंट से आंसर निकालने की कोशिश करते हैं आपको सेकेंड वाली नहीं आती मैं माल लेता हूं एक तो एक चीज और कहूंगा मैं देख रहा हूं बहुत सारे दुनों से जैसे जैसे एक्जाम पास आ रहा है आप में से बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अपनी सब्सक्राइब कर दारी है मैं आपको नहीं नहीं करें हुआ कोई कुछ भी बोलता रहे मैं अपको सीरियर से बता रहा हूं यहां से लेकर एक टाइम होता नहीं इन पांच महीने में अगर आप अपना टाइम वेस्ट करेंगे आप सीरियस नहीं होंगे आप अपना सिलेक्शन 2024 में नहीं ले पाएंगे माक माय वर्ड्स यहां से लेकर उस एक्जाम तक अगर आप सीरियस रहेंगे तो यह आप सिलेक्शन लेंगे क्यूंकि पिछले साल लगभग साड़े पांच लाग छे लाग बच्चा बैठा था एक्जाम में इस बार भी इतना बैठेगा इससे जादा ही बैठेगा पिछली बार जिन बच्चों का प्रिलिम्स नहीं क्लियर हुआ पैटन चेंज होने की वज़े से वो इस साल दुबारा आएंगे जो मेंस तक पहुंचे थे जिनका मेंस क्लियर नहीं हो पाय था वो आएंगे आपका उनसे कॉम्पेटिशन है आपको लगता है कि आप उनसे तैयार है तो लीनियंट हो जाइए अगर आपको लगता है तैयार नहीं है देन मांक माय वर्ड्स पांच महीने है जो कर सकते हो इन्हीं पांच महीनों में करोगे इसके बाद कुछ नहीं कर पाओगे आपका कॉम्पेटिशन उनसे याद रखिएगा मैं देख रहा हूं बह पिछली बार जो प्रिलिम में फेल हुआ बच्चा चोट खाया बैठा उससे कॉम्पेटिशन है में में फेल हुआ उससे कॉम्पेटिशन है इंटर्व्यू तक पहुंचके भार हुआ तो उससे कॉम्पेटिशन है लग रहा है उनसे कॉम्पीट कर पाओगे तो ठीक है कॉ कॉपरेटिव की बात हो रही है सहकारी समीतियों की बात हो रही है सहकारी समीतियों के अगर मैं बात करता हूं देखे कॉपरेटिव दो टाइप की हो सकती है एक ऐसी हो सकती है जो एक ही राज्ये में काम कर रही हो और एक हो सकती है मल्टी स्टेट अगर मैं सहकारी समीतियों क की बात करता हूं अगर मैं कॉपरेटिव सोसाइटी की बात करता हूं ठीक है अगर मैं सहकारी समीतियों की बात करता हूं अगर मैं कॉपरेटिव की बात करता हूं कॉपरेटिव दो प्रकार की हो सकते हैं सहकारी समीतिया सब्जेक्ट है कॉपरेटिव जो है वो राज्य सूची का विशे है स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है राज्य सूची यह बिल्कुल सही बात है कि भाई कॉपरेटिव राज्य सूची का विशे स्टेट लिस्ट का सब्जेक्ट है ठीक है लेकिन जो मल्टी स्टेट कॉपरे तो विन्यमित कर नहीं सकती कानून बनाके इसी वज़े से मल्टी स्टेट कॉपरेटिव सोसाइटी जो होती है उनके लिए पार्लेमेंट को लौ बनाने दिया जाता है ठीक है तो याद रखिए का वैसे तो हाला कि वैसे तो कॉपरेटिव जो है सहकारी समीती जो है वो राज यहाँ पर कहा रहा है यहाँ पर कहा जा एक्सट्रीम बात भी आ गयी तो तो दो दो-डो रोड ब्लॉक आ गए तो हम इसे सही नहीं बान सकते Lily गलत है क्योंकि जैसे मैंने भी बताया multi state cooperative societies उनके लिए कानून कौन बनाएगा उनके लिए lock on बनाएगा वो बनाएगी Parliament ठीक है पहली वाली statement गलत है दूसरी वाली आपकी सही हो जाएगी second वाली सही है correct answer इसका correct answer है इसका correct answer हो गया ठीक है याद रखना only word तो दिमाग में पहले क्या आना चीए कि यह statement कहीं ना कहीं गलत होगी फिर उस statement को दुबारा चेक करो एक्स्ट्रीम बात फिर दिमाग में वहीं आना चीए कि statement में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम होगी दुबारा चेक करो 99 परसेंट केसिज में वो गलत बात है ठीक है तो correct answer क्या हो गया इसका correct answer हो गया option नमबर डी लीजे भाई next question CAG controller and auditor journal easy question एवाला प्रॉब्लम हो गया है तो कंट्रोलर एन ओडिटर जर्नल C.A.G ठीक है, अब एक बात बताना, चलो पहले, आंसर की तरफ जाने से पहले, मैं एक छोटा सा क्वेशन पूछ लेता हूँ, हमने ये देखा, C.A.G बहुत इंपॉर्टेंट है, हमने ये भी देखा, C.A.G के उपर क्वेशन बनने के चांसे रहते हैं, हमेशा रहते हैं, आप एक बात बताना, आप एक बात बताना, क्या ये क्वेशन आपके इसाब से गलत होना चाहिए, मैं बस ये पूछना चाहता हूँ, मैं आपको सिर्फ एक रियलिस्टिक, देखो, मैं आपको एक तरीके से एक आईना दिखाना चाहरा हूँ, कि अभी तयारी कहा खड़ी है, और कह तक जाना है, तो पहले वस इस सवाल का जवाब दे देना, क्या आपके इसाब से ये क्वेशन गलत होना चाहिए, आपका या नहीं, फिर आंसर की तरफ आ जाते हैं, विद रेफरेंस टू सी एजी, तो पहली बात तो सी एजी कौन है, सी एजी वो अथॉरिटी है, वो कॉन पारलेमेंट के, तो सी एजी जो है बेटा, ये संसद के बिहाफ पर काम करती है, और सी एजी जो है, सी एजी, सी एजी को पारलेमेंट में कोई भी रिप्रेजेंट नहीं करता, सी एजी का प्रतिनिधित्व कोई नहीं करता संसद में, सी एजी खुद जिम्मेदार है संसद के प्रति सीएजी जो रिपोर्ट सोपती है उन रिपोर्ट को Parliament कंसीडर करती है लेकिन सीएजी का प्रतिनिधित्व कोई नहीं करेगा संसद में यहां पर क्या लिखा गया है अ depends इसे लुग करवा को अगर अभी किताब खोल के देखो गे ना वहां पर लिखी वी यह बात कि फाइनेंचल वाचडॉग कहा जाता इसे फाइनेंचल वाचडॉग पारलेमेंट के बहाफ पर काम करती है और संसद में कोई इसका प्रतिनिधित्व नहीं करता यह खुद संसद के प्रति उत्तरदाई होती है जिनों ने स्टेटमेंट को सही माना अभी बेसिक्स तक याद नहीं है सिय जी का अभी का बेसिक भी याद नहीं है तो रिविजन करने की ज़रता दार सिय जी टॉपिक की किताब उठाना सिय जी को रिवाइस करना यह इस इन एलिजिबल टू होड़ एनी ऑफिस बेटा आपको याद होगा मैंने आपको एक जेनरल बात समझाई थी मैंने मैरतन वाले दिन भी समझाई थी एक जेनरल बात मैंने क्या कहा था आप से मैंने कहा था जो constitutional bodies होती है समझाई होते हैं समझाई निकाई जो होते हैं उनमें जादतर में प्रावधान होता है कि 6 साल या 65 साल कि आपका टैनियोर होगा या तो 6 वर्ष का होगा या जब तक आप 65 वर्ष के नहीं हो जाते तब तक आपका कारेकाल होगा फिर मैंने ये भी काता जादतर constitutional post प आपको यहीं बात कहीं गई है कि समझाई यह बात क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर भी अगर यह गलत हुआ है अगर यह गलत हुआ है अगर यह गलत हुआ तो आप खुद से सवाल करो यह question कैसे गलत कर दिया मैंने देट मीन्स अभी मुझे सीएजी याद नहीं है मुझे सीएजी रिवाइज करना है और यह तो बहुत यह तो बहुत जेनरल बात है जो मैंने है क्या ही UPSC को सोच रखा है पाता नहीं क्या ही चल रहा है कि ऐसे बच्चों वाले question गलत करते हो यार कि मतलब यह तो बेबी questions है बच्चों वाले सवाल है कि अगर कि अगर लो भई यह है करेंट अफेर का question नोटा इवी एम याद रखना 2024 में इलेक्शन से related question आने के पूरे पूरे chances हैं इलेक्शन में यही इसारे question बन सकते हैं या model code of conduct का question बन सकता है MCC आचार सहीता जिसे कहा जाता है तो या तो आचार सहीता पर सवाल बन सकता है या फिर EVM पर नोटा पर इनी चीजों पर question बनेगा या जन प्रतिनिधी अधिनियम पर बन सकता है representation of people's act पर बन सकता है इसके अलावा बेटा अगर question बनेगा तो और पर बनेगा representation of people's act यह भी पूरा नहीं पढ़ना जो न्यूज में जो खबरों में बस उतना जो न्यूज में है जो खबरों में हैं बस उतने उतने प्रावधान पर बनेगा चलिए देख लेते देखिए पहले क्या होता था भारत में जो चुनाव कराये जाते थे वो बैलेट पेपर पर कराये जाते थे मतलब एक आपको परचा दिया जाता था जब आप वोट डालने जाते थे परचा दिया जाता था आपको जो candidate पसंद है आपने उस पर ठपा मार दिया उस पर महर मार दी और आपने बैलेट बॉक्स हुआ करता था बैलेट बॉक्स में अपनी वोट डाल दी पहले यह हुआ करता था अगर आप राष्टपती का चुनाव देखेंगे प्रेसिडेंट आफ 1977 में 1977 में 1977 में हमारे चुनाव आयोग ने प्रस्ताव रखा Election Commission ने recommendation दी कि इंडिया में electronic voting machine का प्रियोग किया जाए पहली बार पहली बार जो इवी एम का प्रियोग किया भारत में किसी चुनाव में वह वा था के रला के इलेक्सिन में 1982 तो पहली बार फर्स्ट टाइम ये जो हुआ था ये केरेला में हुआ था 1982 लेकिन एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात जुड़ी वे इससे सुप्रीम कोट ने चुनाव रद कर दिया था क्यों रद कर दिया था सुप्रीम कोट में इन चुनाव को चुनौती दी गई किस आधार पर ये कहा गया कि भाई किसी भी कानून में नहीं लिखावा है कि वोटिंग कराने के लिए EVM मशीन का प्रियोग किया जाए तो फिर चुनाव आयोग ने कैसे EVM का प्रियोग कर लिया सुप्रीम कोट तक बात चली गई थी तो सुप्रीम कोट ने चुनाव रद भी कर दिये थे इस आधार पर कि वोटिंग मशीन जो है वो किसी कानून के अंतरगत आप प्रियोग नहीं कर सकते ठीक है लेकिन हाँ पहली बार जो इस्तमाल हुआ वो केरल में 1982 में भारत में पह हो वोट कहां चली जाती है एक पाइटी को चली जाती है अभी भी देख रहो ना आप 2014 में भी चुनाव हुए तो आरूप लगा 2019 में भी लगा ओ सकता 2024 में भी लग जाए कि मैं कहीं भी बटन दवादो वोट तो एक ही जगे जा रही है यह भी तो तो इसके लिए क्या किया गया इसके लिए इलेक्ट्रोनिक वोटिंग मशीन के साथ एक नई टेकनलोजी जो ली गई जिसे कहा जाता है पेपर और ट्राइल ठीक है वीवी पैक्ट वेरिफाइड वोटर वेरिफाइड पेपर और ट्राइल तो वीवी पैट आज की तारिक में क्या होता है अगर आप कभी वोट डालने गए हो या अब वोट डालने जाओगे 2019 के लोकसभा के चुनाव में पूरे भारत में प्रयोक किया गया था जब आप वोट डालोगे तो वोट डालने के बाद साथ सेकंड के लिए परची निकल कर आती है उस परची में जिस कैंडिडेट को आपने वोट का इस्तमाल कर रहे हैं और 2019 के चुनाव में पूरे भारत में वीवी पैट का प्रयोक किया गया है इन लोकसभा एलेक्शन 2019 वीवी पैट वर फॉस्ट टाइम यूजड इन ऑल कॉंस्टिट्वेंसी बिल्कुल सही बात है 2014 में 2014 के चुनाव में पहली बार वीवी पैट को ल भारत में सभी निर्वाचन शेत्रों में सभी कॉंस्टिट्वेंसी में इस सिस्टम को लगा दिया गया है फिर आते हैं नोटा पर नन ऑफ दी अबब सुप्रीम कोट की वज़े से आपको एक नई पावर मिली है कि अगर आपको कोई कैंडिडेट नहीं पसंद आता तो फि लाए गया था इन लोकसभा इलेक्शन नन अफ दी अबब वस फर्स ताइम यूजड बिल्कुल सही बात है तो 2014 के चुनाव में पहली बार भारत में लोकसभा चुनाव में नोटा जो है वो प्रियोग में लाए गया था और यह सुप्रीम कोट की वज़े से आया है अंसर हो गया आपका option number D सारे के सारे जो है बिटा सही है तीनों की तीनों स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट हैं चलिए आगे बढ़ते हैं लो भाई न्यूज में रहा है फॉरेस्ट राइट एक्ट एफ आर ए फॉरेस्ट राइट एक्ट वन अधिकार अधीनियम 2006 इस क्वेशन को अटेम्ट करने से पहले मेरी एक बात पर गौर करना हर स्टेटमेंट को पढ़ते वे एक बार जड़ा सोचना कि यहां पर जो अथ है गलती पकड़ दो क्यायों से चलो पांच में सặर 5 में से चार वालस हमें चला गया आब पांच में से पांच का समय में आ गयाओ अब हर statement को attempt करने से पहले खुछ से पूछना कि क्या ये सही हो सकता है क्या ये बात सही कही जा रही है कि एए एए सब ए के साथ जा रहे हैं बाई साथ मतलब सब एक साथ जा रहे हैं लगातार एही चमक रहे हैं अच्छा अगर आप एक जो भी एक है रहा है कौन सी वाली सही है अगर आप एक साथ जा रहे हो मतलब only one सही वाली कौन सी है फिर आप कौन सी वाली को सही कहना चाहरे हो ये बताओ मुझे ठीक है मैं माल लेता हूं चलो मैं आपकी माल लेता हूं कि आप कहरे हो ए सही कौन सी है ये भी बता दो ज़रा कि आप को इस कानून का पुरा नाम पता है Axi बिटा आपको इस कानून का पूरा नाम पता पूरा नाम ठीक है ठीक है चलो आपकी बात बढ़ी कर दी आपके रो थर्ड वाली स्टेटमेंट ठीक है चलो आपकी बात बढ़ी कर दी पहले आपको इस कानून का पूरा नाम पता है इस कानून का पूरा नाम है schedule tribe and other forest dwellers other forest dwellers forest right act बैटा इस इस कानून का पूरा नाम है schedule tribe एंड अधर forest dwellers इस फॉरेस्ट राइट एक्ट ठीक है यह है इसका पूरा नाम यह है इस कानून का पूरा नाम समझ में आई बात तो अब अब जरा अब जरा मेरी बात पर गौर करना जिनको भी नहीं आंसर समझ में आया जिनको भी नहीं पता की आंसर क्या होगा अब जरा इ पहली पहली स्टेटमेंट देखो दिसएक्ट रिकलनाइजिस ओनली पहली बात तो ऐनली आ गया only आ गया मैंने का ता only आने का मतलब दिमाग में पहली बात या ने चींड़ आए दे स्टेटमेंट गलत है only the rights to hold and live in the forest land but not ownership of land बिटा forest right act majorly लाया इसले गया है कि जंगलों में रहने वाली जो जंजातियां है और और लोग हैं जो कहीं-कहीं PDO से कहीं-कहीं दशकों से forest में रह रहे हैं उनको ownership मिल जाए लैंड ओनर्शिप मिल जाए भूमी पर अधिकार मिल जाए स्वामित्व मिल जाए इसलिए लाए गया है पहली स्टेटमेंट गलत not land ownership लैंड ओनर्शिप प्रोवाइड करना तो इसका वन अब दे मेजर परपस था मुख्य उद्देश्य में से एक है पहली वाली गलत है ठीक है दूसरी पर आ जाओ दा राइट्स अंडर दी एक्ट कैन ओनली बी क्लेमड बाइ है members of members or communities of schedule Tribe Act का नाम क्या है hè Schedule Tribe and Other traditional forest dwellers दर ट्रेडिशनल forest dwellers यहां क्या कह रहें इस अध拈िनियम के तहत अधिकार का दावक केवल अनुसूचित जन जाती के सदस्से क्यूं भाई Other traditional forest डिवेलर्स भी तो है अधर ट्रेडिशनल जो पिछली तीन पीडियों से या पिछले 75 साल या उससे ज्यादा से जंगलों में रह रहे हैं अगर उन्हें शेडियूल ट्राइब का स्टेटस नहीं भी मिला उनके लिए यह कानून यार रखना जो लोग पिछली तीन पीडियों से तीन जेनरेशन से या 75 साल से जंगलों में रह रहे हैं जंगलों के ओपर निर्भर कर रहे हैं उनको भी उनके अधिकार दिलाने के लिए तो केवल क्या रहे हूं बैटा एक बात बताना जरा एक बात बताना इस देश में इस देश में लोकल लेवल पर सेल्फ गवर्नेंस कौन लेकर आया है इस देश में स्थानिय स्तर पर स्वाशासन लोगों की सहभागीता किस ने सुनिश्चित की है ग्राम पंचायत ने की है ग्राम पंचायत ने की है या ग्राम सभाने की है किसी भी Act के अंतरगत Beneficaries को identify करने का अधिकार ग्राम पंचायत को दिया जाता है या ग्राम सभाओं को दिया जाता है जरा बताओ मुझे इस बात का जवाब किसी भी अधीनियम के अंतरगत बेनेफिशरीज को आइडेंटिफाइ करने की जिम्मेदारी ग्राम सभा की होती है ग्राम सभा की होती है ग्राम सभा is the authority to initiate the process for determining यही तो ग्राम सभा का उद्देश्य है तभी तो ग्राम सभा बनाई गई थी इसलिए कहा था एक-एक स्टेटमेंट को पढ़ते वे खुद से सवाल करते रहना कि क्या ये बात सही होगी सिर्फ ये पकड़ना था कि ग्राम पंचायत और ग्राम सभा हमेशा याद रखना जादातर केसिज में ग्राम सभा को पावर दी जाती है ग्राम पंचायत पर निगरानी के लिए भी ग्राम सभा है आइडेंटिफिकेशन के लिए भी ग्राम सभा है ओडिटिंग के लिए भी बोलीती की identify करना लेकिन नहीं फिर से फिर से आपने वहीं गलती कर दी है डी और याद रखना यूपीएसी यही करती है वो यही करेगी आपके साथ ग्राम सभा की जगे ग्राम लग्राम पंचायद ग्राम पंचायद की जगे ग्राम सभा वो यही करेगी उषए पता है आप यहाँ फसोगे और देखो आप फस रहें वहां पर ग्राम सभा का उद्देश्य होता है यह सारे काम ग्राम सभा को दिये हैं बिटामने भाषाई अलप संख्यक वर्गों के लिए विशेश अधिकारी के संदर्ब में निमलिखित कथनों पर विचार कीजिए एक बात नोटिस कर रहे हैं आप देख रहे हैं आप आंसर के कितना नजदीक पहुंच रहे हैं लेकिन फिर भी गलत हो रहा है यही होता का एकजाम हौल में UPSC के आपको एकजाम में आँसर के नजदीक लेकर आती है और फिर आपसे गलती करवा देती है इसलिए मैं कयता हूँँए दूसरे एकजाम से जुदा एकजाम है ना इस्टेट PCS है ना इए SSC है यह UPSC है वो आपके दिमाग के साथ खेल जाती है आपको पता भी नहीं लगता है आपको लगता है आप सही कर रहे हैं गलत हो जाता है उसको पकड़ना है चीज़ को अगरे तो बाइब तो इस पेशल ओफिसर फॉर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटी इस कंसर्ड फॉलिंग स्टेट्मेंट भाशाई अल्प संख्यक वर्गों के लिए विशेश अधिकारी के संदर में निमलिखित कथनों पर विचार कीजे इस क्वालिफिकेशन और टेन्योर आर नॉट स्पेशिफाइड इन दे इसकी अहरता और कारेकाल सम्विधान में निर्दिष्ट नहीं किये गए हैं दी ऑफिस इस डेजिगनेटेड एज दी कमिशनर फॉर लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज और फॉल्स अंडर दा मिनिस्ट्री और फॉम अफेर्स इस पद को भाशाई अल्प संक्यक आयुक् तथा यह ग्रह मंत्राले के अधीन होता है अच्छा अगर मैं तुमसे एक बेसिक सवाल पूछू एक बेसिक क्वेशन है मेरा एक बहुत ही बेसिक क्वेशन है एक बहुत ही बेसिक सवाल है आपसे अगर मैं लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज की बात करता हूं अगर मैं भाशाई अल्प संख्यको की बात करता हूं तो अल्प संख्यको माइनॉरिटी से जुड़ावा कोई मंत्राल्ले है क्या भारत में बेटा अल्प संख्यको माइनॉरिटी से जुड़ी कोई आपको यह बात याद होगी कि इंडिया में जो राज्य हैं जो स्टेट्स हैं हमने उनका पुनरगठन किया हमने उन्हें रियॉर्गनाइज किया है अगर भारत में मैं राज्यों की बात करता हूं मैं स्टेट्स की बात करता हूं स्टेट्स जो है राज्य जो है हमने राज्य अधीनियम 1956 से हमने यह जो है इनको री और इस किया अच्छा री ओर्गनाइज करने की जो डिमांड उठ रही थी वो किस बेसिज पे ओर रही थी आधार क्या था बेसिज क्या था बेसिज लैंग्वेज ही था अलाकि बाद में हमने language के साथ-साथ और भी बहुत सारे conditions देखी, criteria's देखे, grounds देखे, जिनके basis पर हमने reorganization किया लेकिन जो अवाज उठी थी वो तो भाषा के अधार पर उठी थी, language के basis पर उठी थी, अवाज तो इसी अधार पर उठना शुरू ही थी, चलो देख लेते हैं The Constitution originally did not make any provision with respect to special officer for linguistic minority, बिल्कुल सही बात है शुरुवात में ऐसा कुछ नहीं था, जब states को reorganize किया गया, जब राज्यों का पुनरगठन किया गया तो सात्वे सम्विधान संचोधन अधिनियम से एक आर्टिकल जोड़ा गया 350B, 350B, आर्टिकल नमबर 350B जो है इसी में बात की गई है Special Officer for Linguistic Minority, तो इसमें Special Officer for Linguistic Minority उसके बारे में दिया गया है लेकिन इसके अलावा कुछ नहीं कहा गया, ये कहा गया Special Officer for Linguistic Minority जो है इसका appointment President करेंगे लेकिन इसके अलावा इसकी qualification क्या होगी, इसको कैसे अटाये जा सकता है, किस ground पर हटाये जा सकता है इसकी तंखा क्या होगी, इसके भत्ते क्या होंगे, इसकी power क्या होंगी, उसके बारे में और कुछ नहीं दिया गया Constitution में सब राष्ट्रपती के उपर है, ठीक है, तो सिर्फ और सिर्फ प्रोविजन कर दिया गया कि एक Special Officer for Linguistic Minority होगा इसका appointment President करेंगे, इसकी powers, इसकी functions, इसके साथ-साथ इसकी तंखा कितनी होगी, salary, allowances, कुछ नहीं बताएगा कैसे हटाए जाएगा, क्या qualification कुछ नहीं दिया गया, तो बिल्कुल सही बात है, शुरुबात में नहीं था, बाद में जोड़ा गया, 7th constitutional amendment टाक के थुरू, जब states को reorganize किया गया, language के basis पर His qualifications and tenure are not specified in the constitution, बिल्कुल सही बात है, इसके बारे में कुछ नहीं दिया गया, राष्ट्यपती के ओपर छोड़ दिया गया, आज की तारिक में एक special officer है, जिसे का जाता, Commissioner for linguistic minorities, तो है, Commissioner for linguistic minorities, बिल्कुल है, लेकिन मैंने जैसे आप से पूछा था, क्या भारत में कोई मंत्राल है, अलप संखेकों से जुड़ा, तो बिल्कुल है, ministry of minorities affair, ठीक है, minorities जो है, अलप संखेक, समुदाय जो है, उनके मामलों से संबनित मंत्राले है, तो फिर इस officer को, ग्रह मंत्राले के अंतरगत काम करना चीए, या minority ministry के अंतरगत, भाई, अगर minorities से related कोई matter है, और कोई officer उसके के ले काम कर रहा है, तो फिर वो तो minority ministry के अंडर काम करेगा ना, नहीं तो फिर उसका फायदा क्या बनाने का, one or two, correct क्या हो गया, केबल दो, ठीक है, दो statement correct है, पहली और दूसरी, तीसरी वाली नहीं है, logic बैठ रहा था सीधा-सीधा कि यार, जब इंडिया में minority ministry है, तो फ right to information, फिर से कहा रहा हूँ, एक-एक statement को पढ़ते हैं, खुझ से सवाल करना, क्या है, logical बात है, अगर कुछ illogical लग रहा है, अगर कुछ ऐसा लग रहा है, यह नहीं होना चीए, काट देना, भरोसा रखना, खुझ पे, काट देना, उससे, अ अगर किसी statement में ऐसा लगे, कि यह बात नहीं होनी चीए, logic नहीं है, इसका, काट देना, भरोसा रखना, खुझ पे जो अगर कुझ अगर कवकरिवी बात देना, व सक्ष़焦्ग Alma-Ho हुझ देना झाल पहले तो भाई साब मैंने मना किया है कि कोई प्रॉम्ट मत किया करो दूसरों को कि वो पूछ रहे हैं करेक्ट या नहीं अगर तुम बाज नहीं आओगे ना मुझे ब्लॉक करना पड़ जाए तुम्हें मैं सच बता रहा हूँ उन्हें खुद देखने दो गलती करने दो गलती करके सीखने दो अगर आप ऐसे बता दोगे कि हां और ये पूछ रहें तो फिर बेटा उनको क्या करने काव का मौका क्यों नहीं दे रहे गलती करने दो न उन्हें सीखेंगे खुद प्रॉम्ट मत करो कि करेक्ट पूछ रहा है इनकरेक्ट अब देखो सबसे पहले देखो कितनों ने बात देखी क्या पूछ रहा है वो यह देखो कितनों ने देखा कि वो क्या पूछरहा है वो पूछर है नॉट करेक्ट देखो पहले इस बात को सही नहीं है ये या होता फूरो फूरो में हम पेपर एठेम्ट कर रहे होते हैं एक के बाद एकinn aur कररे होते फिर अचानक से एक question आता है जिस पे लिखा होता है not correct हम देखी नहीं पाते क्यों क्योंकि हमारा माइंड प्रोसेस क्या कर रहा है कि वो करेक्ट पूछ रहे तो हम क्या करते करेक्ट करेक्ट करते चले जाते पता लगता है कि करेक्ट नहीं पूछाता उसने इंक्रेक्ट पूछाता है और हमने देखा नहीं तो आदर्ट डालो इसे देखने की ठीक है मैं आपको वो सारी चीजे बता रहा हूँ जो यूपिस्ट आपके साथ करेगी exam hall में मैं यहीं बता रहा हूँ यहीं प्रिपेर होके जाओ कि वहाँ पर जब ठीक है अब आंसर की तरफ बढ़ता हूं दोको पहली चीज राइट टू इंफर्मेशन का काम क्या है राइट टू इंफर्मेशन एक्ट का काम क्या है बिटा इसका काम है आपको सूचना प्रदान करना सरकार के बारे में ठीक है अच्छा बात बताओ इस देश में क्या दोई जाए क्या इंडिया में दोएं लैंग्वेज बोली जा रही है हिंदी और इंग्लिश क्या रीजिनल लैंग्वेज बोली जा रही है तो ग्राउंड ऊना चीह है जिस ग्राउंड की वजेसे मुझे information ना मिल पाए फिर तो right to information act का purpose ही खतम हो जाएगा RTI Act का purpose क्या है मुझे तक information पहुंचे लेकिन अगर मुझे तक information provision होना चाहिए हिंदी इंग्लिश या फिर उस रीजन की जो शेत्रिय भाषा है जो अपचारिक भाषा है शेत्रिय भाषा को यह अपचारिक भाषा बना दिया जाता है उसमें भी मैं application लिखकर information मांग सकूँ तभी तो उसका purpose solve होगा otherwise उसका purpose ही क्या रहे जाएगा फिर अगर मुझे से कह दिया जाए इंग्लिश है हिंदी में लिखो भाई हो सकता है मैं South India से हूँ मुझे हिंदी इंग्लिश दोनों में से कोई नहीं आती हो मैं ज्यादा पढ़ा लिखाना हूँ लेकि उसका purpose है सूचना प्रदान करवाना भाषा को आधार बनाकर अगर सूचना नहीं दोगे तो उसका purpose ही बेकार है application can be handwritten और टाइप यह बिल्कुल सही बात होनी चाहिए बही चाहिए मैं handwritten लिख कर मांगूं चाहिए मैं type करवा कर मांगूं मेरे को अधिकार होना चाहिए कि मुझे सूचना मिल सके तो यह तो उसके purpose के साथ जा रहा है कर ऐर मेंหहिए थर्ड कर आर्टिहाय एक्ट में कितने दिन में आपको सूचना मिलनी है यह तो सबको पता होता यह तो journal बात है तो आम लोग आम मैं से भी बहुत लोग Dil बता हुआ कि आर्टिहाय के अंडर कितने दिन में धूरिशना मिलनी चाहिए 30 दिन का प्रावधान लगब एक महीना 30 दिन का प्रावधान किया गया गलत पहली और तीसरी गलत है दूसरी वाली सही है correct answer क्या हो जागा इन्होंने पूछा not correct दो not correct है पहली और तीसरी बीच वाली सही है हर अधिनियम देखो अब एक बात समझना जब कभी क्योंकि आज मैंने काफी सारे आपको क्वेशन कराएं एक्ट के उपर क्योंकि ये न्यूज में रहा है जब भी कोई कानून बनाया जाता है जब भी कोई आक्ट बनाया जाता है उस कानून उस एक्ट का कुछ उद्देश्य होता है कुछ परपस होता है उस purpose के according ही उसमें प्रावधान किये जाते प्रोविजिन किये जाते आप उस act के purpose को ध्यान में रखा करो और उसके बाद provisions को देखा करो कई questions ऐसे होते हैं जिनमें जो options होते हैं वो उसके purpose के साथ जाएंगे ही नहीं अगर वो नहीं जाएंगे वो गलत हैं जैसे यहां पर यह purpose के साथ नहीं जा रहा था यह गलत है यह भी बहुत help करता है हमें वहां बैठके answer deduct करने में यह सारी knowledge वहां काम आईगी आपके exam लो भई next और यह सारी बाते न टेस्ट लगा कर भी सीखी जाती हैं इसलिए कहता हूँ टेस्ट जादा से जादा करने की कोशिश करो apply करो अपने logics को और अब तो offline टेस्ट सीरीज आपके घर तक जा रही है घर पर मंगाओ दो घंटे का timer लगाओ बैठके करो solve और जो question गलत हुए है solution में से उनको पढ़ो और देखो गलत कहा हूँ है theory को समझो उसकी consider the following statement regarding removal of chairman of UPS यह तो तुम गलत कर दोगे यह तो तुम गलत कर दोगे मैं कह रहा हूँ यह तो तुम गलत कर दो मैं लिख कर दे रहा हूँ गलत करोगे तुम चलो मैं लिख कर दे रहा हूँ गलत करोगे तुम यह तुम गलत करोगे मैं लिख कर दे रहा हूँ ठीक है एक काम करना इसका जवाब अभी मैं नहीं दे रहा है मैं नेक्स्ट क्वेशन की तरफ चल रहा हूँ अगले सवाल की तरफ इसका जवाब आपको देना है कॉमेंट सेक्षन में आज पढ़िएगा यूपीएस यह वह बॉड़ी यह है वह बॉड़ी जो तुमसे तुम्हारा सिलेक्षन चीनती है देख लो इसे ध्यान से तुम्हे है तुम्हें से तुम्हारा सिलेक्षन चीनने वाली बॉड़ी लो नेक्स्ट क्वेशन पर आजाओ छोड़ दो से सब का गलत है कि 95 परसेंट बच्चों ने गलत आंसर दिया स्क्वेशन का अब तुम कॉमेंट में देना पढ़के पढ़के जवाब देना मुझे उसका कि और हाँ ये सारे क्वेशन जो है यहां पर अप्लोड कर दूँगा जितने क्वेशन करुआ आँ उसका क्वेशन बैंक बना लो एक्जाम में जाने से पहले सारे क्वेशन रिवाईस करके जाना बहुत चुन-चुन के क्वेशन लेकर आ रहा हूं कोशिश यहीं रहेगी चाहे पॉलेटी हो चाहे एकनॉमी हो चाहे जोगरफी हो अभी तो यही तीन सब्जेक्स चल रहे ना इन तीनों में जितने क्वेश्चन करा दू वहीं से आजाए 100% पेपर मज़े आ जाएंगे तुम्हारे अपनी तो मेरी कोशिश यही रहेगी बटा बाकी ईश्वर मालिक ह तो में पुलेटी हो चाहे हैं है जाए 10 सीजेक्स चल रहे तो में जाएंगे एकन। अच्छा एक बात बताओ एक छोटा सा सवाल पूछता हूं ऐक छोटा सा तुमझे सवाल पूछता है बागा बताओ आज ये माल विधान सभा के चुनाओ हुए हमारें मध्यप्रदेश में हुए राजिस्थान तो अगर विद्यस्थान के चुनाओ में चुनाओ को लेकर कोई विवाद कहडा हो जाता है कोई डिस्प्यूट खडा कि उसमें सुनवाई कौन करता यह बताओ चलो मुझे अगर कभी विवाद खड़ा हो जाता है विधान सभाके चुनाऊ में तो विद्धान सभाके चुनाऊ में जो विवाद खड़ा हो गया उस विवाद में कि यह डिस्प्यूट कहा जाएगा कौन फैसला सुनाएगा मुझे बता देना यहां पर आते हैं कि सर एकनॉमी की मैराथन ले लिजे बेटा मैराथन ले रहा हूं मैं 31 तारिक को 31 कि दिसंबर कि 2023 साल खतम होने वाला हुगा ठीक है कि ठीक है शाम को दो बजे दुपहर केलो चलो दुपहर को दो बजे मैराथन लूँगा कि ठीक है कि मैराथन लूँगा बस बता दिया मैंने 31 दिसंबर 2023 दुपहर में दो बजे मैराथन होगी ठीक है बता दिया पहले अब आते हैं इस बात पर देखिए बेटा कि चुनाव से रिलेटेड मामला चाहे वो लोकसभा के चुनाव हो चाहे वो विधान सभा के चुनाव हो उनसे रिलेटेड मामला जाता हाई हाई कोट के पास वो जाता उच्च निया अल्ले के पास हाई कोट के मूल शेत्राधिकार में आता है वो ओरिजिनल जूरिस्डिक्शन ऑफ हाई कोट तो हाई कोट का जो मूल शेत्राधिकार होता है हाई कोट की जो ओरिजिनल जूरिस्डिक्शन होती है ये उसके अंतरगत आता है समझे ये उसके अंतरगत आता है 1966 19th Constitutional Amendment Act से पहले इससे पहले अलग से election tribunals बनते थे अलग से election tribunals बनते थे और उनके पास जाता था लेकिन 19th Constitutional Amendment Act 1966 ने ये matter High Court के अंतरगत रख दिया तो अब चुनाव से संबंदित कोई विवाद कहां जाएगा वो जाएगा High Court के पास अब वो election tribunals के पास नहीं जाता इन इंडिया ओनली पहले तो देखो only आ गया ओनली आ गया इन इंडिया ओनली दा election tribunals आर ऑथराइज टू हेर election petition गलत पहले था यह पहले था यह प्रोविजन आज की तारिक में नहीं है 19th amendment of the Indian constitution 1966 provided high courts with the power to hear petitions बिल्कुल सही बात है आज की तारिक में उच्च नियालने के पास जाता चुनाव से जुड़ावा विवाद करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा डी हो जाएगा भाई पहली statement गलत है दूसरी वाली सही है डी हो जाएगा इसका correct answer श्यालो बेटा आगर बढ़ते हैं अगले सवाईल की तरुफ बढ़ जाते हैं यह लिजे statement confused करेगी confused मत होना ध्यान से पढ़ना statement को और जो मेरे साथ जुड़ना चाहता है तैयारी करना चाहता है यह रहा टेली ग्राम चैनल मेंज अंसर राइटिंग बाइंकित सर मेंज अंसर राइटिंग बाइंकित सर यहां पर जुड़ जाओ यहां पर class की PDF notification सब कुछ मिल जाएगा करें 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 कि यह चाहिए वह चाहिए बस यह करते राकर हो यह चाहिए वह चाहिए तो एक काम करते हैं इसका अंसर कर दिया तुमने एक काम करते हैं और सब्जेक्ट कर दूँ आफ सब्जेक्ट और हैं सारे सब्जेक्ट की गर्दू मैरतन कि अगे सारे सब्ज़ेक्ट की गर्दू क्या मैरतन तो अल्षब्जेक्ट की लिया आता हूं फिर करेंट अफेर पर बेज जो करेंट अफेर में चलना है करेंट जो करेंट शो करेंट चलना है मिरे अड़र वालो का क्या होगा हूँ और अड़र निया अल्ट दागे लिए अज्डदां वालों का क्या होगा मैं खड़ा उने याप एडडां वालों के लिए ना खड़ा हो न मैं याप चलो आंसर देख लेता है विप की बात हुर यह बटा विप डवलु एच आइपी इप डवलू एच आईपी इस विप विप की बात हुरे मेरे बच्छो विप विप ठीक है अगर मैं विप की बात करता हूं अगर मैं विप की बात करता हूं पहली बात तो यह सचे तक विप मैंने आपको कहीं बार विप के बारे में बताया कि विप सम्विधान में नहीं दिया ग पर बेजड है पहली बात तो ये थी और मैंने ये भी समझाया आपको कि हर राजनेतिक दल में विपो सकता है हर पॉलिटिकल पार्टी का अपना विपोता ऐसा नहीं कि नैस्टिनल पार्टि यैस स्टेट पार्टी तब H Kollege का काम और यह अनुशासन जो भी उसके सदस्य हैं राजनेतिक दल के उन्हें अनुशासन में रखे ये उसकी जिम्मेदारी ये उसका काम है बिल्कुल सही बात है पहली वाली स्टेट्मेंट भाई बिल्कुल सही है इसमें तो कोई दो बात ही नहीं दूसरी पर आते हैं कि अगर कोई नाशनल और स्टेट पार्टी नहीं भी है लेकिन उसका कैंडिडेट जीत के वहां पहुंच गया को विप तो वहां भी हो सकता है अब पॉलिटिकल पार्टी हाज़ा कॉंस्टिटूशनल राइट टू इशू अविप टू इट्स लेजिसलेचर अब देखो कन्फूजन यहां होना चीए अगर आपको यहां कन्फूजन हुआ है तो मैं मान लेता हूं इससे उपर वाली दो स्टेट्मेंट में कोई कन्फ लगता है सही है मुझे बस यह बता दो कितनों को लगता यह गलत है कितनों को सही है यह बता दो फिर मैं आपको इसका अंसर बताता हूं और इसका अंसर आपको आता था लेकिन आपने गलती कर दी इसका अंसर आपको आता था आपने गलती कर दी देखिएगा कैसे अगर याद आये तो बैटा हमने एक चीज पढ़ी है दस्वी अनुसूची 10th schedule हमने दस्वी अनुसूची पढ़ी है हमने 10th schedule पढ़ा है याद आया दस्वी अनुसूची 10th schedule हमने पीटा दसवी अनुसूची पढ़ी है हमने 10th schedule पढ़ा और जब हमने दसवी अनुसूची पढ़ी ती 10th schedule पढ़ा था तो आपको एक चीज याद आनी चाहिए एक बात याद आनी चाहिए हमने पढ़ा था कि अगर अगर कोई अपनी political party के द्वारा दिये गए दिशा दिशा निर्देश का उलंगन करता है उसके ऊपर भी उसके ऊपर भी लागू हो जाएगा दसवी अनुसूची दल बदल विरोधिय अधिनियम किसी बिल के फेवर में वोट डालना है या नहीं डालना इस पर दिशा निर्देश कौन जारी करता है दसवी अनुसूची के तहत ये बात लिखी गई है कि अगर पॉलिटिकल पार्टी कुछ कह रही है और आप उस बात को नहीं मान रहे हैं तो आपके ओपर एंटी डिफेक्शन लागू हो जाएगा कौन जारी करता है वो वो दिशा निर्देश क्या कहलाता है विपी तो कहल प्यूल ने दसवी अनुसूची ने ये समवेधानिक अधिकार दे दिया आजनेतिक दलों को पहले नहीं था 6 जबी अनुसूची से समवेधानिक अधिकार मिल गया कि वो दिशा निर्देश लागू करवा सकते हैं को कुछ नहीं कहता बहुत मुश्किल था बहुत मुझे पता बहुत मुश्किल था लेकिन अब याद रखना अब याद रखना Constitution में विप लिखा नहीं है लेकिन 10th schedule ने विप जारी करने को सम्वेधानी अधिकार बना दिया राजनेतिक दलों के लिए क्योंकि उसमें लिखा है कि अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी के अगेंस जा रहा है जो डायरेक्शन दी गई दिशा निर्देश दिया गया उसका उलंगन कर रहा है तो फिर उसके उपटेंशेडियू लागू हो जाएगा तो याद रखना गलती नीची है अब बताओ कहीं किया है तुमने ऐसे दिमाग घुमाने वाले सवाल कि कभी कहीं किया ऐसे तुम्हारा दिमाग भी घुम जाए कि क्या ही क्वेश्चन है क्या ही अंसर है अगा देखलो यार मैने तो मैने तो अपनी तरफ से UPSC को बिल्कुल टच करने की कोशिश किया तुम्हारे बिल्कुल की हाँ यह UPSC यह क्वेश्चन है मेरे वह लेवल मेंटेन किया अभी तुम्हारे उपर है कि तुम्हें एक्जाम क्लियर करना है लीजे भाई केंद्रिया सतर्क्ता योग के संदर में निमलिखित कत्रों पर विचार की जाए विद रेफरेंस तु सेंट्रल विजलेंग्स कमिशन कंशेटर फॉलिंग स्टेटमेंट इट वास इस्टाइश अन्टर प्रेवेंशन अफ क्रॉप्शन एक 1988 दे कमिटी उन प देखो एक क्वेशन तुम्हारा दिमाग हिलाता है तुम नेक्स्ट वाले में गडबड कर देते हो एक क्वेशन दिमाग हिलाया अगिला वाला ही तुम गलत कर देते हो जरा मुझे बताओ सीवीशी मैंने अभी कुछ दिन पहले सीवीशी के बारे में बताया तुम्हें क्वेशन कराया था सीवीशी के बारे में सेंट्रल विजिलेंस कमिशन कब बनाया था मुझे बताओ कौन से साल में बनाया था सीवीशी और मैंने तुम्हें बताया भी था कि cvc पहले सरकार के आदेश पर बना था एक executive body था executive body सरकारी आदेश पर बना था बाद में इसे कानून के अंतरगत माननेता मिल गई तो यह statutory body बन गया सामविधिक निकाए कब बनाये गया था cvc को cvc को बनाये गया था 1964 में 1964 में लेकिन 2003 में आके 2003 में इसे statutory body बना दिया गया जरा देखना वहां क्या लिखा है it was established under the prevention of corruption act आपको पता नहीं क्या cvc कब बना था पता है न सब को पता है cvc कब बना था फिर भी गलती कर दी देखो आप लोग को पता है कब बनाता फिर भी आपने गलती कर दी देखरो ना एक मुश्किल क्वेशन क्या आता है बच्चा लडखडा सा जाता है कि यह तो बच्चों वाला क्वेशन होना चाहिए था सब को पता हिए कि 1964 में cvc को बनाया गया संथानम समीती की रिकमेंडेशन पर बनाया गया कैसे गलती हुई क्यों हुई कि देखरो यह होता है माइंड एकदम से हिल जाता है जब कोई एक बार करवा यूपीएसी तो दस्यों क्वेशन में करवाएगी इसको स्टेबल रखना स्थिर रखना है कि इतना इजी क्वेशन देखो गलत हो गया समझे रो स्ट्राटेजी चलो आज यहीं पर रुकता हूं कौन से क्वेशन का आंसर देना पता है न सब को कौन सवाला क्वेशन था आठ नवा सवाल था न यूपीएस्सी वाला नवा सवाल था न तो बेटा यह जो सवाल है यह जो क्वेशन है कि यह जो सवाल है यह जो क्वेशन है बेटा इसका जवाब देना है तुम्हें कॉमेंट सेक्शन में इसका जवाब देना है तुम्हें comment section में सारे के सारे जवाब दे देना चलो बई जो जुड़ना चाहता है मेरे साथ बेटा यहां जुड़ सकते हो मेंस आंसर राइटिंग बाय अंकित सर और हाँ चार बजे चार बजे geography और economic class है उसमें भी current affairs based question ही कराऊंगा आज तो चार बजे जोगरफी और economy की जो class है उसमें current affairs के question ही होंगे आज तो उस class को भी ध्यान से कर लेना जो जुड़ना चाहता है मेरे साथ यह रहा मेंस आंसर राइटिंग बाय अंकित सर यहां पर आप जुड़ सकते हैं बैचेज में एडमिशन लेना है तो भाई UPSC और स्टेट डबल वैलिडिटी मतलब दो साल ठीक है दो साल के लिए आपको मिल रहे है टेस्सीरीज लेनी है तो टेस्सीरीज घर तक डिलेवर की जा रही है ठीक है एडमिशन लेने के लिए करना क्या बता देता हूं आपको अड़्डा 24-7 के स्टोर पर जाना गूगल पर जाना टियौ सी स्याइचि यहां चले जाना सबसे पहले लेजंड cabbage ठेक्र newer उबसे एफ से पहले लगावा है इसके बाद सारे आपको लेजंड्री मफएक है ठीक है तो यहाँ जाएंगे ऐस आ हो जाएगे घर यहाँ ऑप फो जाएगे यहां वो कूपन कोड मॉंगे के coupon code में Y365 Y365 लगा लोगे cost कम हो जाएगी और Y365 लगा लोगे मेरी mentorship में आ जाओगे मेरे साथ जोड़कर तैयारी कर पाओगे मैं अपने WhatsApp पर आपको जोड़ लूँगा फिर आप महां मेरे साथ जोड़े रहेंगे ठीक है और किसी बैच में admission लेना हो UPSC पर जाओ यह रहा प्रिलिम्स जाते प्लस टेस्स इरीज इसमें भी वही काम करना यहां नए सिरे से प्रिलिम्स जाते बैच शुरू हो रहा है आठ तारिक से अगर आप इसमें सिरीज चाहिए सिर्फ टेस्स सिरीज तो UPSC के section पर जाना और यहां नीचे आ जाना है यहां गई बुक्स का section है ना बुक्स्ट बुक्स वाले section में offline test series है कि यहां जाना अगर सिर्फ test series घर पर मंगाना चाहते हो तो उसके लिए y365s लगा लेना बाइना उपर जाओ यहां जाओ y365s लगा लो y365s लगा लो कि कॉस्ट कम हो जाएगी और state PCS के batches में admission लेना तो बेटा यह रहा state PCS के महापैक यहां चले जाओ सभी state PCS के महापैक आपको यहां पर मिल जाएंगे आप इन में भी enroll कर सकते हैं डबल validity के साथ मिल रहे हैं double validity के साथ मिल रहे हैं और दो साल के लिए मिल जाएंगे तो जिसमें भी admission लेना आप ले सकते हैं चार बज़े मिलते हैं जोग्रफी और economy के साथ जैहिंद session को share जरूर कर देना सभी के साथ और चार बज़े वाले को भी कर देना करेंट अफेस पर बेस्ट question होंगे आज thank you